बुजुर्गों से मुलाकात हो गई हो <laughs> जो उनके भीतर में कुछ ऐसी चीज़ डाल दिए कि उनके ऊपर खफा है। <coughs> और उनका कहना सही भी है, लेकिन साथ-साथ मैं यह भी मानता हूँ कि ऐसे भी वृद्ध हैं, ऐसे भी बुजुर्ग हैं जो अपने परिवार के बीच में आनंद का जीवन जी रहे हैं। ऐसा नहीं है कि सबकी यह दशा है, कुछ हैं, लेकिन जो जिनके जीवन में इस प्रकार से विसंगतियां हैं, इस प्रकार से जो उतार चढ़ाव है, वो परिवर्तन कर सकते हैं, वे अपने आप को बदल सकते हैं, तो फिर वो फिर रिजल्ट बढ़िया आने लग जाएगा। दूसरी बात कह रहे थे कि बच्चों को संस्कार के संबंध में या और जवानों के संस्कार के संबंध में बातें कही जाती हैं। असली संस्कार किसको देना चाहिए? वृद्धों को। सही है। और मैं क्या कहना चाहता हूँ, बच्चे ही तो फाउंडेशन हैं, वही तो फाउंडेशन है। यदि बचपना बढ़िया से बीता है, सही संस्कार पाया है, तो जवानी भी अच्छी होगी और बुढ़ापे भी अच्छी होने वाली है। गुरुदेव जी कहा करते थे, एक पौधा है, आप उसे रोप दें और कदाचित वो टेढ़ा जा रहा हो, लेकिन अभी कोमल है, उसका तना कोमल है, तो क्या किया जाता है उस टेढ़े पौधे को सीधा करने के लिए बीच उसके पास में एक बल्ली या एक मजबूत बांस गाड़ देते हैं और उससे बांध देते हैं, है ना। क्या होता है फिर वो ठीक हो जाता है, सीधा हो जाता है। लेकिन जब वो पेड़ बड़ा हो गया, तना कड़ा हो गया, तो उसको सीधा करना मुश्किल है। लेकिन ये मान, मान ले कि हम भी पेड़ की तरह हैं। अरे नहीं, ये सब बातें हैं कहने के लिए। देरी कभी भी नहीं होती है, कभी भी नई शुरुआत कर सकते हैं। ये आप थोड़ा से कान में डाल लीजिए। क्या कहा? कभी भी नई शुरुआत कर सकते हैं, उम्र चाहे जितनी हो गई हो, जितनी हो गई हो। आप सौ के करीब है ना, तो भी बदल सकते हैं। नहीं बदल सकते? क्यों नहीं बदल सकते मुझे बताइए। क्या आपको घर बदलना है, कपड़े बदलना है, परिवार बदलना है, क्या बदलना है? आपको भीतर ही तो बदलना है। और आप बिस्तर पर पड़े पड़े भी ऐसा कर सकते हैं। और मैंने सुबह के सत्र में ही कहा था, आप अपने सोचने के ढंग को बदल दीजिए, बोलने के ढंग को बदल दीजिए। मतलब यदि आपको लगा कि मैं गलत रास्ते पर आ गया हूं, ऐसा लगा गलत ट्रैक पर चल पड़ा हूं, तो क्या करना है, उस रास्ते से वापस आ जाओ।
जिन कदमों से आप यहाँ तक आए हैं उन्हीं कदमों से आप अपने घर भी लौट सकते हैं। सही है कि नहीं? जब आपको ये पता चला कि ये तो गलतियां हो गई, बाद में पता चला, कोई बात नहीं। ये पंक्ति आप लोग सुने हैं, कहाँ ही KABIR जान दे बही, जब से चेते तब से सही। सही है ना? जब से सावधान हो गए आप बदल सकते हैं, कभी भी परिवर्तन ला सकते हैं। और किसी को बिना बताए, ये मत कहो छत पर चढ़ के भोंपू से बताओ कि मैं बदलने वाला हूं। अरे नहीं, मौन होकर के आपका जीवन बोल देगा, आपका व्यवहार बोल देगा, पता चल जाएगा लोगों को। उनको आश्चर्य में डाल दीजिए। छोटी-छोटी गलतियों को लेकर के आप उत्तेजित होते थे, आप चिल्लाते थे, और आपने भीतर से बदल दिया, इनर कन्वर्शन कर दिया, इनर से भीतर से आप चेंज कर दिए। क्या ले लिया ले लिए, ऐसा मुझे नहीं करना है। अब उन्हीं घर वालों से उसी प्रकार से जब गलती होती तो आप शांत, बिल्कुल मौन, या फिर जब बोलते हैं तो बहुत ही मीठे शब्दों में आप उनको सलाह देते हैं। वो लोग आपको देखेंगे क्या हो गया, कुछ तो चमत्कार घटा है। ये चमत्कार आप अपने जीवन में कभी भी ला सकते हैं, कभी भी, ये ध्यान दीजिए। इसलिए मैंने क्या कहा, देरी कभी भी नहीं होती है। मैंने एक पुस्तक पढ़ी उनके लिए जो पचास के हो गए हैं, श्री राम शर्मा आचार्य जो युग निर्माण योजना वाले, गायत्री वाले हैं, उनकी है, आपको कभी देख लेना। मैंने पढ़ी, बहुत पतली सी है। उसमें उन्होंने क्या लिखा है, अब पचास के बाद शुरू करोगे तो फिर काम नहीं बनेगा। समझ गए ना? क्या होना चाहिए, आपका बचपना ही फाउंडेशन है। कोई बात नहीं, नहीं समझ पाए कोई बात नहीं, जवानी में समझ लें। फिर भी आप वेग में नहीं समझ पाए, अब से सही, क्यों नहीं बदल सकते हैं आप? आप बदल सकते हैं और एक अच्छा समापन कर सकते हैं। शुरुआत चाहे जो हो, आगाज चाहे जो हो, अंजाम सही होना चाहिए। शुरुआत में आपकी नासमझी के नाते किसी बात को नहीं समझ रहे थे या प्रलोभन के नाते कुछ तो रहा गड़बड़, नहीं समझ पाए, दुनियादारी के चक्कर में, संगति के चक्कर में, स्वयं का वेग ऐसा था, स्वयं की नासमझी थी, कोई बात नहीं, अब तो बात समझ में आ गई है तो फिर देरी नहीं। जिस दिन ये बात समझ में आ जाए उस दिन से फिर तिथि मत बांधो। बातें तो अच्छी लग रही हैं, अब मैं इस काम को दीपावली के बाद से शुरू करूंगा। इसका क्या अर्थ है, मैं पूछता हूं आपको। फिर आप कहेंगे नहीं सब ठीक ठाक है, अब एक जनवरी से शुरू करूंगा।
आप, हम सबकी ये विसंगतियां क्या है जीवन में, क्या करते हैं, जब कोई अच्छा काम करना होता है तो शुभ मुहूर्त निकालते हैं। सही है, घर गृह प्रवेश करना है, घर बनाना शुरू करना है, शादी करनी है, बेटी को विदा देनी है या और कुछ करना है, तो क्या करते हैं, शुभ मुहूर्त निकाल दो भाई, कब ये करें। और गलत काम करने वाले लोग शुभ मुहूर्त निकालते हैं? मुझे बताइए कितने लोग निकालते हैं? चोरी करने वाले मुहूर्त निकालते हैं, शराब पीने वाले मुहूर्त निकालते हैं। इस मुहूर्त वाले चक्कर क्या है भाई? जब गलत काम करके सफल हो रहे हैं गलतियों की ओर, मतलब भले वो गलत, उनका परिणाम आ रहा है गलत, लेकिन कर रहे हैं बिना मुहूर्त निकाले। आप अच्छे काम के लिए क्यों कर रहे हैं? मैं दीपावली के बाद शुरू करूंगा, 1 जनवरी को शुरू करूंगा, या कल से परसों से। आप बदल दीजिए बस। और मैंने कहा था ना कल, आप जिस रूप में यहां आए हैं, जब आप इस कक्ष, इस परिसर में प्रवेश किए हैं, तो जो इंसान थे, जब आप यहां से लौटे तो दूसरा इंसान बन के जाएं। एक दूसरा इंसान, एक दूसरा अनुभव, एक दूसरा विचार लेकर के जाएं और अब दूसरे शब्दों को लेकर के जाएं, तो क्या होगा, जीवन में बदलाव आ जाएगा। इसलिए बुढ़ापा निंदनीय नहीं है, आदरणीय है, प्रशंसनीय है। वो तो रिजल्ट है आपका। इतना आनंद आएगा उन्हीं लोगों, जिन लोगों के बीच रह करके आप अनकंफर्ट महसूस करते थे, परेशान हो रहे थे, उन्हीं बाल बच्चों के साथ आप खिल जाएंगे। दूसरों को बदल करके नहीं, अपने को बदल करके। सही है, ये हम समय से चर्चा करेंगे कि हम कैसे अपने को बदलें, इसको मैं बताना चाहूँगा। लेकिन अभी तो हमारे बीच हमारे श्रद्धेय संत विराजमान हो चुके हैं, पूज्य संत श्री रतन साहेब जी। मैं निवेदन करता हूं कि आप अपने सुंदर विचारों से हम सबको लाभान्वित करने की कृपा करें। श्रद्धेय संत श्री रतन साहेब जी। और साहेब जी के विचार जब पूरे होंगे तो रिशाल दास जी से मैं कुछ पंक्तियां सुनना चाहूँगा, इसलिए आप बाहर न जाइएगा, एक माइक लगा दें और फिर कुछ विचार करेंगे। कितना अच्छे, कितने बढ़िया ढंग से बैठे हैं। मैं आप लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद और आभार व्यक्त करता हूँ। इसको बनाए रखना सही है। आप लोग सचमुच कितने अच्छे हैं। कभी-कभी कुछ गड़बड़ हो जाता है, उसको भी ठीक कर लेना है। क्या सन्नाटा है पूरी सभा में, और आप पूरे, पूरी तरह से डिसिप्लिन में हैं, और जो कार्य करता है उन लोगों को भी, इधर भी उधर भी, दोनों को मैं धन्यवाद देता हूँ। इस प्रकार से शांति का वातावरण बनाए रखें, और जब समाप्त हो तब भी शांत, कुछ तो नया सीख करके जाएं, कुछ तो सीख करके जाएं जो जीवन में बदलाव लाए। आए साहब जी के पास माइक लग चुका है, हम सुने। बोलिए सदगुरु देव की जय।
नमो आदि PARAKh प्रकाशी कबीरम, नमो संत संतत परम शांत धीरम, नमो बोधदाता सकल दुख खीसम, नमो मुक्त जीवन परम पद यदेशम। गुरुर्देवो गुरुर्धर्मो गुरुनिष्ठा परम तपा, गुरो परतरम नास्ति नास्ति तत्त्वं गुरो परम। सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे सन्तु निरामया, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चित् दुःखभाग् भवेत्। परम आदरणीय संत समाज, परम आदरणीय संत समाज, धर्म प्रेमी बंधुओं तथा भक्तमती माता बहनों, जीवन बहुत ही मूल्यवान है। सारे संसार की संपत्ति को एक तरफ रखा जाए और जीवन को एक तरफ रखा जाए, फिर भी सारे संसार की संपत्ति जीवन के आगे नहीं तुल सकती, क्योंकि संपत्ति है वो क्षणिक है, वो केवल शरीर निर्वाह की चीज़ है, और जो जीवन है ये अनंत है। अनंत का मतलब इसका आद अंत नहीं, सदैव अविनाशी, अविनाशी है। शरीर, शरीर की मृत्यु होती है, लेकिन अंदर में जो बोलने वाला है, अंदर में जो रमण करने वाला है, उसका कभी नाश नहीं होता है। और उससे परिचित होना, उसको जानना, वही असली जीवन है, क्योंकि वो अनंत है, आद अंत से रहित है। उसका न कभी आद हुआ है न कभी अंत होगा। वो एक रस है। कृष्ण, भगवान कृष्ण ने, घोर अंगरस ने भगवान कृष्ण को यही उपदेश दिया था। भगवान कृष्ण के गुरु थे, पहले गुरु हैं गर्गाचार्य। जैसे कुल में गुरु कर लेते हैं वैसे कुल गुरु थे गर्गाचार्य, और उनके आध्यात्मिक गुरु थे घोर अंगरस। तो घोर अंगरस ने श्री कृष्ण को उपदेश दिया था कि देखो, तुम्हें तीन बातों का अभ्यास करना है अंतिम स्थिति के लिए, मन की तृप्ति के लिए, मन की शांति के लिए तुम्हें तीन बातों का अभ्यास करना है। तीन बातें हैं, अक्षतमसी, दूसरी है अच्युतम असी, तीसरी बात है प्राण संस्थम असी। इसका अर्थ होता है अक्षतम असी, तुम अजर अमर अखंड अविनाशी हो, तुम्हारा कभी नाश नहीं होता है। शरीर का नाश होता है, लेकिन अंदर में जो रमण करने वाला है, अंदर में जो बोलने वाला है, उसका कभी नाश नहीं होता है। गीता में भी उन्होंने कहा है, नैनम छिदंति शस्त्राणि नैनम धात पावका न चैनम कलिदयंत्यापो न शोष्यति मारता। इस आत्मा को अग्नि नहीं जला सकती है, जल इसको नहीं डुबा सकता है और हवा इसको नहीं उड़ा सकती है, क्योंकि ये तत्वों से पृथक है। ये तो निज तत्व है, निज तत्व है, परम तत्व है। और इसका बगैर बोध हो जाए और बोध होकर के उसमें रमण कर जाए तो क्या पूछना, आपका जीवन कितना महान। आप महान हैं, ईश्वर कोई बाहर नहीं है, आप स्वयं ईश्वर हैं, स्वयं ईश्वर हैं। लेकिन अपने आप को यहाँ आकर के माया का जाल इतना आ गया है, इतना आवरण आ गया है कि उसमें कुछ दिखाई नहीं देता है। जैसे रात्रि होती है, अब जब घोर रात्रि होती है, अंधेरा होता है, तो कुछ भी कुछ भी दिखाई नहीं देता है, कुछ भी दिखाई नहीं देता है। लेकिन जब सुबह होते हैं, सूरज निकलता है, तो एक छोटी सी सुई भी दिखाई देने लगती है। ऐसे ही हमारे अंदर में अज्ञान का घोर अंधकार है, अविद्या का घोर अंधकार है, इसलिए हमें कुछ दिखाई नहीं देता। सामने प्राणी पदार्थ हैं वही दिखाई दे रहे हैं, सामने जो चीज़ें हैं वही दिखाई दे रही हैं, लेकिन अपना जो स्वरूप है, अपनी आत्मा है, वो दिखाई नहीं देती है। दिखाई देने का मतलब है वो आँख से देखने का विषय नहीं है। आँख से देखेंगे वो रूप विषय होगा, <clears throat> कान से सुनेंगे वो शब्द विषय होगा, और जिह्वा से रस लेंगे वो रस विषय होगा, त्वचा से स्पर्श करेंगे स्पर्श विषय होगा। जो पांच ज्ञानेंद्रियां हैं ये तो जड़ हैं, वो चेतन को कैसे जान सकते हैं? पांच इंद्रियां हैं वो भी जड़ हैं, शरीर है वो भी जड़ है, विषय है वो भी जड़ है। ये उसको नहीं जान सकते क्योंकि वो तो निर्विषय पदार्थ है। वो निर्विषय पदार्थ है, वो विषय से अलग है, पृथक है, तो उसको कैसे जानेंगे? उसी के द्वारा हम सबको जानते हैं।
उसी के द्वारा हम आँख से देखते हैं, उसी के द्वारा हम कान से सुनते हैं, उसी के द्वारा जिह्वा से रस लेते हैं। और जब उसमें से जीव निकल गया, आत्मा जब निकल जाती है तो चाहे कितनी सुंदर आँख हो लेकिन देख नहीं सकती है, चाहे कितना कान हो वो सुन सक-, नहीं सुन सकते हैं, जिह्वा रस लेने नहीं ले सकती है, क्योंकि पांचों इंद्रियां जड़ हैं और वो जड़ का भी साक्षी है, वो शरीर का भी साक्षी है और वो मन का भी। मन के चक्कर में पड़ कर के सब लोग भूत बने हुए हैं, मन के सब शिकार हैं, मन के सब शिकार हैं, मन, मन के सब शिकार हो गए हैं, लेकिन मन कुछ भी नहीं। जब आप अपने को जानेंगे, क्योंकि शरीर है, शरीर से परे नाम पृथक इंद्रियां हैं, इंद्रियों से पृथक, इंद्रियों से जो पृथक है विषय है, विषय से पृथक बुद्धि, बुद्धि से भी पृथक आत्मा, आत्मा जो है जीव है वो सबसे पृथक है, सबसे अलग है। क्योंकि संध्या पाठ में भी कहा गया है कि सर्व को जाने सो सर्वों से न्यारो रहे। जो सर्व का जानने वाला है, सर्व का ज्ञाता है, सर्व का साक्षी है, सर्व का सनई-, जनैया है, वो तो सबसे पृथक है, सबसे अलग है, और वो कोई बाहर नहीं है, वो आप ही हैं, आप ही हैं, वो सबसे अलग हैं, सबसे पृथक हैं। और वहाँ च-, वहाँ, वहाँ तक चिंताएं छू नहीं सकती हैं, चिंताएं छू नहीं सकती हैं, विषय छू नहीं सकते हैं, राग द्वेष छू नहीं सकते हैं, काम क्रोध लोभ मोह का कोई देश ही नहीं है, दुख का कोई देश ही नहीं है। ये सुख दुख हानि लाभ, ये संयोग वियोग सारे द्वंद्व फंद मने मन के हैं। ये तो सारे सारे द्वंद्व फंद मन के हैं। मन को जीत नहीं प्रताप। जो मन को जीत लिया, जो समझता है कि ये मन का है, वो तो जो आप हैं वो मन के भी साक्षी हैं, इंद्रियों के भी साक्षी हैं, शरीर के भी साक्षी हैं और सारे संसार के साक्षी हैं। सारे संसार को आप जान रहे हैं। जो सारा संसार है वो तो जड़ है, और उसको जानने वाला कौन है? जानने वाले आप हैं। लेकिन संसार में आकर के भूल गए, संसार में आकर के अपने आप को भूले हुए हैं, अपने को नहीं जानते हैं कि मैं कौन हूँ। तो ये आप हैं, आप सबसे श्रेष्ठ हैं, सबसे पृथक हैं, सबसे अलग हैं, लेकिन यहाँ आकर के और आप लोग अपने आप को भूले हुए हैं, अपने को शरीर मान लिए हैं।
कि मैं शरीर हूँ, मैं स्त्री हूँ, मैं पुरुष हूँ, मैं डॉक्टर हूँ, मैं वकील हूँ, मैं इंजीनियर हूँ, ये तो शरीर में आने के बाद के नाम हैं, लेकिन वास्तव में जो बोलने वाला है, जो मैं तू कहने वाला है, वो सबसे पृथक है, सबसे अलग है, सबका जनैया है, सबसे परे है और वही सबसे श्रेष्ठ है। उसको जान लेने पर और कुछ जानने की ज़रूरत नहीं रहती है, क्योंकि उसको जान लिया फिर कुछ जानने की ज़रूरत ही नहीं है, क्योंकि वो सबसे परे है, सबसे पृथक है, सबसे अलग है। लेकिन आज तक उसको नहीं जाना है। जड़ पदार्थों के पीछे हम कितने पड़े हैं, हालांकि जड़ पदार्थ हैं वो जीवन की उपयोगी चीज़ें हैं और उसके धन के बिना नहीं चल सकता है, और भी चीज़ों के बिना जीवन नहीं चल सकता है। तो ये चीज़ें ठीक है, निर्वाह की चीज़ है, लेकिन इससे मन को तृप्ति नहीं मिलेगी, मन को शांति नहीं मिलेगी और इससे हमारा कल्याण होने वाला नहीं है। ये केवल शरीर के निर्वाह की चीज़ें हैं, लेकिन हमारा शरीर का जो कल्याण है, मन की तृप्ति है, वो मिलेगी आत्म अपने से जुड़ने से। सुबह के प्रसंग में आप सुन रहे थे कि भजन करना चाहिए, भजन करना चाहिए, क्योंकि भजन से ही मन तृप्त होता है। भजन का मतलब है आत्मशोधन। आत्मशोधन करना, अपने आप में स्थित होना, अपने आप में मगन होना। तो कहने का मतलब है जब तक हम अपने को संसार में अध्ययन के दो ही विषय हैं, स्व और पर। स्व कहते हैं खुद को, स्वयं को, अपने आप को, और पर कहते हैं पराये को। तो ये जीवन भर जन्म से लेकर के अंत तक पर में ही पड़ा रहता है, पर में पड़ा रहता है, अपने की उसको सूझबूझ ही नहीं है, अपने को वो जानता ही नहीं है कि मैं कौन हूँ। तो अपने आप का बोध प्राप्त करना चाहिए। सदगुरु KABIR साहब ने बीजक में कहा है कि बंदे कर ले आप निवेरा, आप जियत लक आप ठोर कर मुए कहाँ घर तेरा। ए अवसर नहीं चेतो प्राणी अंत कोई नहीं तेरा। और कहें KABIR सुनो संतो कठिन काल को घेरा, बंदे कर ले आप निवेरा। निवेरा नाम छुटकारा है बंदे, क्योंकि बंदे का बंदे नाम बंधा हुआ गुलाम, ये जीव वो बंधन से बांध दिया एक बेचारा जीव। कीवल छूटे आपने किरे छुड़ावे भी, क्योंकि बहु बंधन से एक बंधन हो वो तो कितने बंधनों से बंधा है, कितने प्रकार के बंधन हैं, लेकिन इसमें घबराने की ज़रूरत नहीं है कि हम बहुत बंधनों में बंधे हैं, नहीं छूट सकते हैं। कितने लोग कहते हैं कि हम तो भाई गृहस्थ लोग हैं, गृहस्थी में रह कर के रहेंगे, ये हम कहाँ कर सकते हैं। लेकिन वहाँ भी वो कर सकता है। याज्ञवल्क्य थे, वो डबल गृहस्थ थे, डबल दो पत्नियाँ थीं, लेकिन वो कितने आत्मज्ञानी पुरुष हुए हैं। तो गृहस्थी कोई नरक का द्वार नहीं है, गृहस्थी में रह कर के भी आप महान बन सकते हैं। महान बनने का मतलब यही नहीं है कि हमारे जैसे कपड़े पहन लो तभी आप महान बने। कपड़ा ठीक है, कपड़ा हम लोगों ने पहन लिया है तो रोटी मिलती है, पैसा मिलता है, जीवन चल रहा है, लेकिन कपड़े से कब काम नहीं चलता है। केवल भेष से भी काम बनने वाला नहीं है। काम बनने वाला है रहनी से। जब हमारे अंदर में रहनी होगी, जब हमारे अंदर में रहनी होगी, उत्तम विचारों के KABIR साहब ने कहा है, करनी करे सुपूत हमारा, करनी करे सुपूत हमारा, कथनी कथे सो नाती, और रहनी रहे सो गुरु हमारा, हम रहनी के साथी। तीन बातें साखी में बताएं। पहली बात है करनी करे सपूत हमारा। करनी कहते हैं दिव्य आचरण, श्रेष्ठ आचरण। कितने वक्ता लोग हैं, खूब प्रवचन तो करेंगे, पंडित लोग खूब अपना प्रवचन करेंगे, पीकदार रखे हैं, वहीं तम्बाकू खाते हैं, पीकते थूकते रहते हैं, तो दूसरे को उपदेश देते हैं, अपना पता ही नहीं कहाँ जा रहे हैं। तो वो कहते हैं जो दिव्य आचरण से चलता है, श्रेष्ठ आचरण चलता है, हमारा पुत्र है। पुत्र का संबंध खून से होता है, बहुत नज़दीक से होता है, कैसा भी पुत्र हो, लेकिन उसको कितना प्रिय लगता है, कितना प्रिय लगता है। तो कत-, करनी करे सपूत हमारा, करनी नाम जो अच्छे आचरण से चलता है वो हमारा पुत्र है। और कथनी कथे सुनाती, और जो ज्ञान के विचारों, ज्ञान की बातों का केवल कथन करता है, उसको अपने जीवन में धारण नहीं करता है, वो नाती। नाती कहते हैं लड़की के लड़का को, तो वो संबंध जरा दूर का हो जाता है। वो भी नाती है जो ज्ञान की बातों का कथन करता है, धारण तो नहीं करता है, लेकिन दूसरों को बताता है, तो वो नाती हो गया, वो संबंध दूर का होता है। और रहनी रहे सो गुरु हमारा, और जो रहनी में रहता है वो हमारा गुरु है और हम, हम उसके साथी हैं। तो कथनी होती है, कथनी है वाणी के द्वारा। अभी वाणी के द्वारा ही हम कथनी कर रहे हैं। वाणी के द्वारा कथनी होती है और इंद्रियों के द्वारा रहनी होती है, क्योंकि पांच इंद्रियां हैं, पांच कर्म इंद्रियां हैं, और इनको, इनको चुप कर लो, बस काम हो गया।
यमराज और नचकेता, नचकेता यमराज के संवाद में आया है कि यदा पंचावतिष्ठन्ते ज्ञानानि मनसा सा बुद्धिस्ट न विचेष्टति तमाहु पंडितम बुधा। यानी जब पांचों ज्ञानेंद्रियां और पांचों ज्ञानेंद्रियां और मन के सहित बुद्धि, पांचों ज्ञानेंद्रियां मन के सहित बुद्धि भी स्थिर हो जाती है, शांत हो जाती है, उसी को परम गति कहते हैं। जो अपने मन को और इंद्रियों को बिल्कुल चुप कर लेता है, साइलेंस कर लेता है, बिल्कुल शुद्ध कर लेता है, वो वही भगवान है। भगवान का मतलब ये थोड़ा है कि कोई हमको दर्शन देगा, दर्शन देगा वो फिर अलग हो जाएगा। जिसने अपने मन को और इंद्रियों को बस में कर लिया, चुप कर लिया है, वही परम गति है। उसी को उन्होंने परम गति कहा है। वेदव्यास जी ने श्रीमद् भागवत में कहा है, कुछ लोग वेदव्यास जी के पास जाते हैं और उनसे प्रश्न करते हैं कि मैं कैसे ईश्वर का भजन करूं, मुझे संक्षेप में बता दीजिए। तो वो कहते हैं, रागादेतम हृदयम वाग दुष्टान तादभि हिंसादि रहता एतद ईश्वर पूजनम। वो कहते हैं रागादेतम हृदयम, पहले हृदय का राग द्वेष अलग कर दो, क्योंकि हृदय में राग द्वेष अड्डा जमाए हैं। लोगों का राग नहीं छूटता है। राग कहते हैं मोह को, चिपकाहट को, आसक्ति को, जो संसार के प्राणियों में, पदार्थों में राग लगा हुआ है, दिन रात उसी के पीछे दौड़ रहे हैं। और द्वेष, राग और द्वेष ये दो कुत्ते हैं, दो राक्षस हैं, और हर एक के अंदर में ये अड्डा जमाए हुए हैं और राग द्वेष को लोग त्याग नहीं कर पाते हैं। तो वेदव्यास जी कहते हैं पहले राग द्वेष का त्याग करो। रागादेतम हृदय वाग दुष्टान तादभि। दूसरे कहते हैं वाग नाम वाणी। वाणी के तीन दोष होते हैं, गाली, निंदा और झूठ। वाणी के द्वारा लोग गाली देते हैं, निंदा करते हैं और झूठ बोलते हैं। तीन दोष वाणी के होते हैं। और वाणी को अगर जो कोई शुद्ध कर लेता, वाणी का सुधार ये पहला सुधार है। कितने साधु लोग भी बिना गाली के बात नहीं करते हैं। गाली किसी को नहीं लगती है, गाली देने वाले को ही लगती है। महात्मा बुद्ध को एक अशिष्ट मनुष्य गाली दे रहा था, महात्मा बुद्ध चुपचाप सुनते रहे। जब वो गाली देते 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 थक गया तब महात्मा बुद्ध ने पूछा कि कोई वस्तु तो मुझे दो और हम न लें तो किसकी होगी? उसने कहा मेरी होगी। इसी प्रकार से तुमने अभी मुझे गालियाँ दी और हमने नहीं ली तो किसकी हुई? तो बेचारा लज्जित हो गया। तो इस प्रकार से गाली किसी को नहीं लगती है, लेकिन गाली लोग कितना देते हैं। हवा चल रही है, जड़ पदार्थों में भी गाली देते हैं।
तो गाली, निंदा और झूठ, ये तीन वाणी के दोष होते हैं। तीनों को छोड़ दिया तो वाणी शुद्ध हो गई। तो वो कहते हैं रागाद्यतम हृदयम, पहले अपने हृदय को शुद्ध करो, राग द्वेष का त्याग करो। दूसरी बात है गाली, निंदा, झूठ, ये तीन वाणी के दोष हैं, वाणी का सुधार करो। और हिंसा आदि रहता और चोरी, हिंसा, व्यभिचार से शरीर रहित हो जाए। शरीर से तीन पाप होते हैं, चोरी करना, हिंसा करना, व्यभिचार करना। चोरी का मतलब सेंध लगाना, डाका डालना है, तो बड़ी बड़ी चोरी है। छोटी चोरी भी होती है। आजकल, आजकल बिना मिक्सचर के कोई काम ही, दूध में लोग पानी मिला देते हैं, घी में लोग डालडा मिला देते हैं, चने में कंकड़ मिला देते हैं, हल्दी में पीली मिट्टी मिला देते हैं। आजकल शुद्ध चीज़ मिलना ही मुश्किल जा रहा है, क्योंकि व्यापारी लोग कितना कर रहे हैं। और जो सर्विसमैन है, ये कोई काम आता है और आप काम कराने के लिए उसके कर्मचारी के पास जाते हैं तो बिना घूसखोरी के वो काम नहीं करता है। सरकारी पैसा उसको मिलता है, लेकिन फिर भी वो पैसा लेता है तब काम करता है। तो कहने का मतलब है कि वो भी एक प्रकार से चोरी है। तो चोरी करना, हिंसा करना, व्यभिचार करना, ये तीन दोष वाणी शरीर से होते हैं। तीनों दोषों का त्याग कर दिए तो वो कहते हैं एतद ईश्वर पूजनम, बस यही ईश्वर का पूजन है। जो चोरी, हिंसा, व्यभिचार का त्याग कर देता है, गाली, निंदा, झूठ का त्याग कर देता है, राग द्वेष का त्याग कर देता है, तो यही असली पूजन है। लेकिन इस पूजन में मेहनत है, लोग त्याग तो करना चाहे नहीं चाहते हैं। लोग तो गुरु लोग, आजकल के गुरु लोग भी हैं, वो सस्ते नुस्खे बांटते हैं, सस्ते नुस्खे बांटते हैं कि हमारा मंत्र ले जाओ और केवल नहा करके पांच बार, तुम नहा करके पांच बार इसका जाप कर लेना, सारा पाप भस्म हो जाएगा, सारा पाप भस्म हो जाएगा। गंगा में नहाने से पाप भस्म हो जाएगा, नर्मदा से नहाने से पाप भस्म हो जाएगा, मंत्र के जाप से पाप भस्म हो जाएगा। ऐसा भ्रम अंधविश्वास फैला रखे हैं। लेकिन पाप भस्म न मंत्र के जाप से होगा, न गंगा में नहाने से होगा, और न कोई तीर्थ में जाने से होगा, न और कोई कर्मकांड से होगा। पाप का भस्म तब होगा जब पाप कर्मों का त्याग करोगे। इधर तो आप पाप कर्म कर रहे, उधर नहा लिए कि हमारा पाप धुल गया, तो पाप नहीं धुलने वाला है। पाप धुलेगा जब पाप कर्मों का त्याग करोगे। पाप कर्मों का त्याग करोगे तभी पाप धुलेगा। इसलिए गुरु लोग जो है वो सस्ते नुस्खे बांट रहे हैं, इसलिए उसमें भीड़ भी है, भीड़ भी होती है, लाखों की भीड़ होती है, क्योंकि, क्योंकि लोग गुरु लोग हैं, वो अंधविश्वास और चमत्कार की बातें बताएंगे। अतिश्रद्धा, अंधश्रद्धा, चमत्कार और अंधविश्वास, चार बातें हैं। अतिश्रद्धा, अतिश्रद्धा है और अंधश्रद्धा भी है। अंधश्रद्धा, अतिश्रद्धा, अंधका, अ, अ, चमत्कार और अंधविश्वास KABIR साहब की वाणी में एक भी नहीं। इसलिए KABIR साहब की जो वाणी है वो गुरुमुख वाणी है। KABIR साहब की वाणी गुरुमुख वाणी है। अगर KABIR साहब की वाणी को कोई अपने जीवन में उतारेगा तो क्या पूछना, उसका सब जल जाएगा, कुछ नहीं रहेगा, कुछ भी नहीं। सारा वो मानसिक विकारों में पड़ा है, विषयों में पड़ा है, वासना में पड़ा है। कितना भी, कितना भी मतलब है कि अंधकार हो, कितना भी मतलब बंधनों का जाल हो, लेकिन जब आपको KABIR साहब का बोध है, ज्ञान स्वरूप है, आत्मा का, आत्मा का बोध होगा तो सब नष्ट हो जाएगा। जैसे, जैसे अंधकार को, अंधकार को दूर करने के लिए आप लाख उपाय करो, अंधकार नहीं जाएगा। अंधकार को दूर करने के लिए केवल एक दीपक जलाना है, केवल एक दीपक को जला देंगे, अंधकार खसम, खसम, अंधकार भस्म हो जाएगा, अंधकार नहीं रहेगा। इसी प्रकार से अज्ञान को भगाने के लिए ज्ञान का दीपक जलाना है। KABIR साहब ने पहली रमैनी में पहले ही कहा है, अंतर्ज्योत, अंदर में एक ज्योत, ज्ञान की ज्योत जगनी चाहिए। क्योंकि जो ज्ञान की ज्योत है, ज्ञान है, ये सबसे बड़ी चीज़ है। भगवान कृष्ण ने भी गीता में कहा है कि नहीं ज्ञानेन सदृशम पवित्रमय विद्यते। हे अर्जुन, इस संसार में ज्ञान के समान पवित्र करने वाला कुछ भी नहीं है। हम पवित्र हो सकते हैं तो केवल ज्ञान के द्वारा ही हो सकते हैं। और वो ज्ञान की कोई दुकान नहीं है जो ALLAHABAD में कोई दुकान हो वहाँ से खरीद ले। अगर दुकान होती तो बड़े-बड़े सेठ लोग सब ज्ञानी हो जाते। ज्ञान की दुकान है, वो करे गुरु भक्त ज्ञान धन लूटे। जब गुरु की भक्ति करते हैं, गुरु की उपासना करते हैं, गुरु की शरण में जाते हैं, उनकी सेवा करते हैं, उनके बनाए हुए ग्रंथों का अध्ययन मनन करते हैं, उनकी संगत करते हैं, तभी हमें ज्ञान होता है। और जब ज्ञान होता है, धर्म ते व्रत योग ते ज्ञाना और ज्ञान मोक्ष पर वेद बखाना। ज्ञान उसके अंदर में हो गया। ज्ञान का मतलब है प्रवचन नहीं, प्रवचन कर रही है तो जानकारी है, ये तो जानकारी है, कोई ज्ञान नहीं है। ज्ञान का मतलब है अपने आप का, अपने स्वरूप का, अपनी आत्मा का बोध होना। जब हमें अपने आप का बोध हो जाता है और बोध होकर के उसमें स्थित हो जाते हैं, क्योंकि जो जीव का स्वरूप ही ज्ञान स्वरूप है, निराकार साकार नहीं दोई, ज्ञानाकार जीव जानो सोई। वो ज्ञानाकार है, आप ज्ञानाकार हैं, ज्ञान स्वरूप हैं। और जब ज्ञान स्वरूप जीव का बोध हो गया, अपने आप का बोध हो गया और बोध होकर के उसमें रमण कर गए, तो सदैव के लिए संतुष्ट हो गए, सदैव के लिए अमर हो गए। बस इन्हीं शब्दों के साथ मैं अपनी वाणी को विराम देता हूँ।